तो Indian bike driving three D के शहर में हमला कर दिया है जायंट शार्क ने। ओके यार गाइस, फाइनली मैं अपने गांव से वापस आ चुका अपने शहर में। तो चलो भाई अभी सबसे पहले मैं अपना घर जाता हूं अपने लैम्बोर्गिनी टार्जो की मदद से। और वेट गाइस एक सेकंड भाई, बिल्डिंग के पीछे से ऐसा आवाज क्यों आ रहा है भाई? चलो जाकर के देखते हैं कि भाई बिल्डिंग के पीछे से ऐसा आवाज क्यों आ रहा है।
और
वेट गाइस ये क्या है भाई? इसी से लगता है आवाज ही आ रहा था, लेकिन ये है क्या यार? और वेट भाई ये तो भाई लगती है मछली की दुकान है भाई। इसके अंदर जाकर के देखता हूँ क्या है। इसका दरवाजा यही तो है। हाँ चलो अंदर जाकर के देखता हूँ। और यहाँ तो अंदर आ चुका हूँ, यहाँ तो गाइस कुछ भी नहीं है, मतलब खड़े होने तक जगह भी नहीं है।
लेकिन
यहाँ तो रहना खतरे से खाली है। चलो बाहर जाता हूँ यार गाइस।
ओ
ओके गाइस फाइनली मैं बाहर आ चुका हूँ, लेकिन वेट ये क्या है यार भाई? ये तो बॉक्स है और बॉक्स के अंदर इतने सारे छोटे छोटे मछलियाँ हैं।
लेकिन
लेकिन गाइस इस बॉक्स के अंदर इस छोटी छोटी मछलियाँ को कौन रखा होगा? शायद गाइस ये बेचने के लिए रखा होगा। लेकिन यार लिटरली कितना ज्यादा औसम लग रही है यार ये छोटी छोटी मछली। और देखो भाई बॉक्स के अंदर कितने सारे मछलियां है और यहाँ पर एक मछली, दो, तीन, मतलब बहुत ही सारा मछलियां है।
और
और वेट ये क्या है यार, ये छतरी जैसा ये क्या आ चुका है बीच में? और से अरे ये क्या है? ये तो गाइस एक छोटा सा बोतल है। चलो टेबल के ऊपर जाकर के रख देता हूँ। और सेट भाई बोतल के अंदर ये तो भाई एक शार्क है।
और
गाइस ये प्यारा सा बोतल के अंदर ये शार्क यार लिटरली काफी ज्यादा औसम लग रही है। गाइस मैं क्या करता हूँ, इसको घर ले जाता हूँ और मेरा घर के अंदर जो एक टेबल है ना उसके ऊपर मैं इसको रख दूंगा, काफी औसम लगेगा।
तो
और भाई देखो देखो यार बोतल के अंदर ये शार्क यार कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है। चलो भाई फटाफट से इसको घर ले जाता हूँ और घर के टेबल में रख देता हूँ इसको। ओके गाइस फाइनली मैं अभी जा रहा हूँ अपना घर और भाई अपने शार्क को ना डिक्की में रख दिया हूँ, ठीक है। ओके गाइस फाइनली मैं आ चुका हूँ भाई घर के सामने और ये रहा भाई घर। भाई घर कितने दिनों के बाद आज आया हूँ।
और
वेट गाइस ये क्या है भाई, मेरा घर का जो दरवाजा है वो खुला है। अच्छा मेरा फ्रेंड यहीं पर था जब मैं गाँव गया था, ठीक है, मेरा फ्रेंड ही इसको खोला होगा।
तो
चलो यार गाइस कोई बात नहीं, फटाफट से जाता हूँ अपना घर के अंदर। ओके गाइस फाइनली मैं अपने घर के अंदर आ चुका हूँ और भाई अपने टेबल के ऊपर यहाँ पर शार्क को अच्छे से रख दिया हूँ। और अभी गाइस फाइनली शार्क को ना भूख लग गया है, तो इसके लिए मुझे अभी खाना जुगाड़ करना पड़ेगा।
और
और मैं अपने सेलफोन के अंदर देख लेता हूँ कहाँ पर है। और वेट ये तो भाई एयरपोर्ट के छत के ऊपर में हमारा शार्क का खाना है, चलो जा करके ले आता हूँ। और हाँ यार गाइस अगर आप सभी ने भाई अभी तक इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, और भाई अगर चैनल पे नहीं तो चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर लो। साथ में गाइस आप लोग जाके प्लीज मेरे Instagram में जाके फॉलो भी कर लेना।
एंड
साथ में गाइस मैं आप सभी से दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज गाइस आप लोग इस वाले वीडियो को जरा से भी स्किप मत करना, क्योंकि गाइस आप सभी को इस वाले वीडियो में अभी काफी ज्यादा मजा आने वाला है।
तो
चलो फिर गाइस सबसे पहले मैं जाता हूँ भाई अभी एयरपोर्ट के अंदर, और भाई एयरपोर्ट के अंदर जो हाउस है उसके ऊपर में भाई हमारा शार्क का खाना रखा हुआ है, तो चलो उसको फटाफट से लेकर के आता हूँ। और ये रहा गाइस हमारा एयरपोर्ट।
और
ओके गाइस फाइनली मैं एयरपोर्ट के अंदर अभी आ चुका हूँ और भाई वो वाला हाउस किधर है जिसके ऊपर में हमारा शार्क का खाना रखा हुआ है। और वेट कितना ज्यादा स्टैंड कर दिया ये वाला कार। चलो भाई यहाँ पर पार्क कर देता हूँ कार को।
और भाई मुझे ना इस वाले सीढ़ी से ऊपर चढ़ना पड़ेगा, ठीक है। चलो चढ़ते हैं फटाफट से। और वेट, चढ़ने में कितना ज़्यादा मज़ा आ रहा है यार। चलो भाई चलो, ओके भाई कितना ज़्यादा चढ़ना पड़ेगा यार। चलो ओके गाइस फाइनली मैं आ चुका हूँ, ठीक है, इधर। और ये रहा भाई हाउस जिसके ऊपर में भाई हमारा शार्क का खाना है। लेकिन गाइस मैं इस हाउस के ऊपर में जाऊं कैसे यार, इसके लिए यहाँ पर भी एक सीढ़ी भी नहीं है, बट मैं कैसे जाऊं। और शार्क को अभी काफ़ी भूख भी लग चुका है। वेट ये क्या है भाई, ये तो एक डस्टबिन है भाई, इसकी मदद से हम लोग जा सकते हैं क्या छत के ऊपर में? चलो जा करके देखता हूँ, ट्राई कर देता हूँ एक बार, ठीक है। यहाँ पर मैं डस्टबिन लगा दिया हूँ, चलो भाई चढ़ते हैं इसके ऊपर में। और यहाँ पर मैं डस्टबिन के ऊपर आ चुका हूँ। और वेट फाइनली मैं छत के ऊपर में आ चुका हूँ। और वेट गाइस ये रहा भाई वो खाना जिसको अभी शार्क खाने वाला है। तो चलो भाई फटाफट से जाता हूँ अपना घर और ये वाला डब्बा को ले जाता हूँ और शार्क को खिला देता हूँ, ठीक है, ताकि शार्क को और भूख ना लगे। चलो फिर कैसे यहीं से जंप कर देता हूँ। अरे सेठ भाई इतने सारे खून निकल गया फ्रैंकलिन का। चलो यार फ्रैंकलिन जल्दी उठ। चलो यार गाइस फटाफट से जाता हूँ अपना घर और घर जा करके भाई शार्क को फटाफट से इस वाले खाना को खिला देता हूँ। ओके यार गाइस फाइनली मैं अपनी कार के अंदर बैठ चुका हूँ। और भाई आज का जो पूरा दिन है भाई शार्क के पीछे में निकल गया, क्या बताओ यार। चलो भाई फटाफट से जाता हूँ घर के अंदर, फटाफट से गाइस शार्क को खाना खिला दूंगा ताकि भाई शार्क को और भूख ना लगे।
और
और भाई ये रहा भाई मेरा हाउस। ओके गाइस मैं फाइनली हाउस के बाहर तक आ चुका हूँ। और वेट फाइनली भाई हाउस के अंदर आ चुका हूँ अभी। और ये रहा भाई मेरा हाउस, क्या बताऊँ यार इतना गरीबी व्यवस्था आ चुकी है ना, क्या ही बता सकता हूँ। अभी न्यू हाउस लेने का मतलब पैसा वगैरह है नहीं।
तो ये
ये सब बात गाइस हम लोग बाद में बात करेंगे। चलो गाइस फटाफट से अभी जाता हूँ घर के अंदर। ओके गाइस घर के अंदर आ चुका हूँ और ये रहा भाई हमारा शार्क।
और अब
अभी गाइस फाइनली मैं शार्क को खाना भी खिला दिया हूँ और शार्क अच्छा से खाना भी खा लिया है।
तो चलो
अभी शार्क को सोने दो और मैं भी सोता हूँ। अरे सेठ यार लगता है सुबह हो चुकी है। चलो भाई अभी जाके फटाफट से उठ जाता हूँ। और सेठ चलो भाई शार्क को अभी देख लेता हूँ कैसा है, कहाँ गया मेरा शार्क।
कहाँ
और ये रहा भाई मेरा शार्क। अरे भाई ये तो कल रात से थोड़ा सा बड़ा हो गया।
गाइस
इस कल तो इससे छोटा था, लेकिन अभी भाई आज सुबह इतना बड़ा कैसे हो गया यार। गाइस मैं कल खाना खिलाया था इस वजह से लगता है बड़ा हो गया, लेकिन भाई इसके लिए मुझे और जुगाड़ करना पड़ेगा।
तो गाइस
ये जो शार्क है ना ये बोतल के अंदर अट नहीं रहा है, मतलब काफी बड़ा हो गया ना इसीलिए। तो अभी इसके लिए मुझे एक बड़ा सा बॉक्स चाहिए।
और
यहाँ पर भाई हमारे सेलफोन के अंदर बॉक्स दिखा रहा है जो कि मछली रहने का है, लेकिन ये तो भाई कंस्ट्रक्शन एरिया के ब्रिज के ऊपर में है। तो अभी गाइस मेरे को सबसे पहले जाना पड़ेगा कंस्ट्रक्शन एरिया के जो ब्रिज है उसके ऊपर में, और इसी के ऊपर में भाई हमारा बॉक्स रखा हुआ है जिसको गाइस लाना है मुझे।
तो
अभी यार गाइस मेरे को सबसे पहले भाई कंस्ट्रक्शन एरिया के ब्रिज के ऊपर में जाना पड़ेगा जिसके ऊपर में भाई हमारा शार्क को रखने का बॉक्स है।
लेकिन यार गाइस मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि भाई एक दिन में इतना बड़ा कैसे हो गया शार्क। जो भी हो गया इस फटाफट से मुझे अभी जाना ही पड़ेगा भाई कंस्ट्रक्शन एरिया के ब्रिज के ऊपर में।
जो
तो भाई मैं कंस्ट्रक्शन एरिया के अंदर नहीं जाता हूँ, पीछे तरफ से जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि ब्रिज ना पीछे तरफ में ही आता है, तो वहीं पर मैं जा रहा हूँ अभी ब्रिज के पीछे तरफ। और अभी गाइस यहाँ से कितना ज्यादा दूर है यार ब्रिज।
और
गाइस मुझे ना आगे तरफ से जाना चाहिए था, लेकिन मैं क्या करूँ यार, पीछे तरफ आ गया। कोई बात नहीं, ये रहा भाई ब्रिज। ओके गाइस यही वो ब्रिज है जिसके ऊपर में भाई हमारा शार्क को रखने का बॉक्स है।
तो
चलो भाई फटाफट से गाड़ी से उतर जाता हूँ, ठीक है।
चलो
चलो यार गाइस सबसे पहले जाता हूँ ब्रिज के सामने में, देखता हूँ कि भाई ब्रिज के ऊपर मैं कैसे जाऊँ। भाई ब्रिज के ऊपर में जाने के लिए कोई रास्ता वगैरह है नहीं, लेकिन मैं ब्रिज के ऊपर में जाऊँ कैसे, इसके लिए मुझे कोई रास्ता वगैरह ढूंढना पड़ेगा। गाइस मैं आरजे टूल की मदद से जाऊँगा। यहाँ पर मैं एक रैम को स्पॉन करा देता हूँ, ठीक है। इसके लिए मुझे सी वन डायल करना पड़ेगा। और यहाँ पर आ चुका है भाई हमारा रैंप, ठीक है। अभी इसके ऊपर मैं चढ़ता हूँ, ठीक है। और सेट भाई मैं चढ़ने गया तो ये क्या हो गया यार, अच्छा सेट यार। चलो यार गाइस मुझे फिर से यहाँ पर चढ़ना पड़ेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर रैंप के सामने आ चुका हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा जंप किया और वेट आ गया भाई रैंप के ऊपर में। लेकिन गाइस अभी भी थोड़ा सा मुश्किल है यार, यहाँ से मैं नहीं जा सकता। उसके लिए गाइस मुझे ना फिर से एक रैम को स्पॉन कराना पड़ेगा।
और
गाइस मैं इस बार थोड़ा से आगे में रैम को स्पॉन कराऊंगा, ठीक है, ताकि जाने में आसानी हो। चलो भाई फटाफट से आरजे टूल यहाँ पर निकाल लिया हूँ। और यहाँ पर गाइस मैं फिर से सी वन डल किया और वेट फाइनली यहाँ पर रैम स्पॉन हो गया।
और
चलो भाई फटाफट से इसके ऊपर मैं चढ़ता हूँ और इसके मदद से भाई हम लोग ब्रिज के ऊपर में भी जा सकते हैं।
ओके
ओके गाइस यार फाइनली मैं आ चुका हूँ भाई अपने रैम के ऊपर में। और ये रहा भाई वो बॉक्स जिसके अंदर में हमारा शार्क कभी रहने वाला है। तो चलो फिर गाइस इसको फटाफट से घर ले जाता हूँ, शार्क अच्छा से रहे इस बॉक्स के अंदर।
ताकि
तो चलो भाई फटाफट से जाता हूँ अपना घर, ठीक है। और भाई अगर आप सभी ने अभी तक इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज भाई लाइक कर दो, और भाई चैनल पे नहीं हो तो चलो को भी जाके सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। इससे आगे और मैं नहीं बोलूंगा, ठीक है। और गाइस अभी जो मैंने बॉक्स को लिया ना वो वाला डिक्की के अंदर रख दिया हूँ, ठीक है।
और
और ओके गाइस फाइनली मैं अपने घर के अंदर आ चुका हूँ, ठीक है। चलो भाई बॉक्स को लेता हूँ और फटाफट से भाई हाउस के अंदर जाता हूँ और शार्क को उसके अंदर डाल देता हूँ यार गाइस।
तो
फाइनली यार गाइस यहाँ पर देख सकते हो भाई अपनी शार्क को अपनी बॉक्स के अंदर डाल दिया हूँ फाइनली। और भाई बॉक्स के अंदर हमारा शार्क क्या लिटरली काफी ज्यादा मस्त लग रही है। और अभी गाइस बॉक्स लाने में इतना ज्यादा मैं थक चुका हूँ, तो चलो मैं फटाफट से जा करके सो जाता हूँ। ओके यार गाइस फाइनली मैं सो करके उठ चुका हूँ। और वेट भाई साहब ये क्या हुआ भाई, बॉक्स के अंदर शार्क इतना बड़ा कैसे हो गया यार। भाई शार्क तो काफी ज्यादा भी छोटा था बॉक्स के अंदर में। आखिरकार गाइस ये क्या हो रहा है यार, मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। एक दिन के बाद ऑटोमेटिक शार्क इतना ज्यादा बड़ा हो गया। और अभी भाई बॉक्स के अंदर शार्क अभी रह नहीं सकता क्योंकि अभी शार्क काफी ज्यादा बड़ा हो चुका है।
और
तो इसको मैं अभी कहाँ रखूं अभी आइडिया गाइस मैं अपने स्विमिंग पूल में रख देता हूँ शार्क को, ताकि उसमें रहने में आसानी हो। चलो यहाँ पर भाई मैं एक वॉल लगा देता हूँ यहाँ से एकदम सेंटर में। चलो भाई जोर लगा के हैया, चलो भाई इसको फटाफट से स्विमिंग पूल के अंदर डाल देता हूँ शार्क को।
जो
लगा के हाई सा, जो लगा के हाई सा। गाइस मैं इसको फटाफट से भाई स्विमिंग पूल के अंदर डाल देता हूँ।
ओके गाइस फाइनली मैं स्विमिंग पूल के अंदर डाल दिया हूँ शार्क को।
और यहाँ
पर गाइस हमारा शार्क कितना ज्यादा अच्छा से तैर रहा है स्विमिंग पूल के अंदर। चलो भाई एक टेंशन तो गया। चलो भाई फटाफट से जा करके सो जाता हूँ, अभी रात हो चुका है इसलिए। अरे यार लगता है सुबह हो चुकी है। अरे भाई पुलिस यहाँ कहाँ आ चुकी है? सर क्या हुआ, मैंने तो कुछ नहीं किया।
अपना आगे में देखो क्या है।
क्या है मेरे आगे में, चलो देखते हैं। अरे सेठ भाई ये क्या हुआ? भाई साहब शार्क इतना बड़ा कैसे हो गया यार? गाइस मैं कल इतना छोटा था लेकिन अभी इतना बड़ा कैसे हो गया? सर ये मेरा गलती नहीं है, मैंने तो छोटा सा शार्क को डाला था लेकिन इतना बड़ा कैसे हो गया ये मेरे को मालूम नहीं चला। मुझे तो अभी खुद मतलब समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूं यार।
अरे सुनो, इस शार्क को फटाफट से इसे स्विमिंग पूल से हटा दो, नहीं तो तुम्हारे ऊपर केस हो जाएगा।
सॉरी सर सॉरी, मुझे माफ कर दो सर, मुझे तो पता ही नहीं था इतना बड़ा कैसे हो गया।
अच्छा सुनो, बाहर में एक टेलर है, उसके ऊपर में जाकर के इसको डाल दो और नदी में जाकर के इसको छोड़ दो शार्क को, ठीक है?
अच्छा अच्छा ठीक है सर ठीक है। और अभी गाइस पुलिस से बचने के लिए गाइस मेरे को अभी सबसे पहले भाई शार्क को नदी में छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो भाई पुलिस वाले मेरे ऊपर केस कर देंगे। तो अभी भाई सबसे पहले मैं जाता हूँ नदी, और नदी पहुंचने के बाद गाइस मैं शार्क को वहीं पर छोड़ दूंगा, ठीक है। और इतना ज़्यादा याद आएगा ना, मैं क्या करूँ यार भाई, मुझे अभी रोना आ रहा है।
और
ये रहा वो नदी जिसके अंदर मैं अभी शार्क को छोड़ने वाला हूँ। अभी बहुत ही याद आएगा यार शार्क तेरा।
चलो
चलो गाइस फटाफट से नदी के अंदर शार्क को छोड़ देता हूँ अभी। ओके गाइस फाइनली मैं नदी के अंदर शार्क को छोड़ दिया।
अभी
यार गाइस काफी टाइम हो चुका है शार्क को देखे हुए, तो अभी गाइस मैं जा रहा हूँ सबसे पहले नदी के किनारे और शार्क को देख करके आऊंगा, ठीक है। तो अभी गाइस फाइनली मैं घर से निकल चुका हूँ नदी किनारे जाने के लिए। और गाइस मुझे भी फटाफट से भाई शार्क को देखना है, क्योंकि भाई काफी दिनों के बाद मैं आज जा रहा हूँ शार्क को देखने के लिए।
ओके।
यार गाइस फाइनली मैं आ चुका हूँ नदी किनारे में। और वेट यहाँ भाई कितने सारे डेवलप हो चुके हैं, मतलब आगे में एक भी घर नहीं था लेकिन अभी कितना सारे घर आ चुका है। वेट भाई ये क्या है यार, सामने में ये क्या है क्या है क्या है? वेट भाई ये तो भाई पुलिस कार है। यहाँ पर इतने सारे पुलिस क्यों आ चुके हैं नदी किनारे में? गाइस मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ तो हुआ होगा। गाइस मुझे भी पता लगाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ एक भी पुलिस वाले नहीं है। बट पुलिस वाले के कार जरूर है लेकिन पुलिस वाला नहीं है। गाइस क्या हुआ होगा यार, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। और वेट भाई ये तीन तीन लाश कहाँ से आ चुका है भाई, ये सब किसने किया यार? और काफी खून भी है। अरे गाइस ये तीनों आदमियों को किसने मारा होगा? गाइस मुझे लगता है कि शार्क ने मारा होगा। नहीं नहीं शार्क तो नहीं मार सकता, लेकिन ये तीनों आदमी को मारा किसने यार? भाई किसने मारा यार, मुझे पता लगाना पड़ेगा। वेट भाई ये क्या हो रहा है यार, हिल क्यों रहा है? अरे वेट ये तो शार्क है। अरे भाई बचाओ।